Hello guys, welcome to Achieve IAS. My name is Ayush Methi. इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे India Taiwan relations, Taiwan China relations और किस तरीके से यूएस इस गेम में बहुत बड़ा रोल निभा रहा है। अभी 27 अक्टूबर को 2+2 मीटिंग भी होने वाली है इंडिया और यूएस के मिनिस्टर्स के बीच, तो उसका भी जिक्र करेंगे। सबसे पहले तो समझ लीजिए कि आप सबको पता है Taiwan के लिए एक सिंपैथी हमारे देश में और यूएस में और साउथ एशियन कंट्रीज़ में बढ़ती ही जा रही है। क्यों? पहली बात तो चाइना का खुद का बिहेवियर, चाइना का जो एग्रेशन है Taiwan में, Taiwan स्ट्रेट में, Taiwan वहाँ पे मिलिट्री एक्सरसाइजेस कर रहा है, अपने एयरक्राफ्ट तैनात कर रहा है और एयर डिफेंस आइडेंटिफिकेशन जो जोन है Taiwan का उसको वॉयलेट कर रहा है। इतने डर के माहौल में Taiwan है तो वो कोशिश कर रहा है चाइना कि Taiwan अपने सारे रिसोर्सेज डिफेंस में ही वेस्ट कर दे। हालांकि ऐसा होगा नहीं, क्योंकि यूएस इस बीच में अपना रोल अच्छे तरीके से निभा रहा है, Taiwan को डिप्लोमेटिक और मिलिट्री सपोर्ट दे रहा है। इसी साल अगस्त में यूएस की हाई लेवल विजिट हुई थी, हेल्थ सेक्रेटरी थी यूएस की, वो जो गई थी Taiwan में, उन्होंने ग्लोबल हेल्थ, कोविड-19 और Taiwan को एक possible supplier of medical equipment and technology भी माना कि ठीक है ये सप्लायर बन सकते हैं और कैसे ना कैसे रिलेशंस को आगे लेके जा सकते हैं। यही नहीं रुका यूएस, उसके बाद में सितंबर में another high level US visit took place, जिसमें growth, energy, economic growth, environment, इन सब पे बात हुई। कुल मिला के यूएस ने मिलिट्री भी सपोर्ट देना शुरू कर दिया Taiwan को। पैकेज हुआ था अभी डील $2 बिलियन का यूएस ने Taiwan को दिया है, हालांकि चांसेस हैं कि $5 बिलियन तक के चला जाएगा। इसके अंदर दिया क्या है Taiwan को? सेंसर्स, मिसाइल्स, आर्टिलरी, ताकि कम से कम ताइवान चाइना से खुद को डिफेंड तो कर सके। रिलेशंस तो बाद में मजबूत हो जाएंगे इकोनॉमिक। सबसे पहले तो Taiwan को बचाना उसके एग्रेशन से। एक बार चाइना ने एग्रेसिव होकर Taiwan पे अगर कंट्रोल कर लिया, Taiwan की मिलिट्री अगर कूद गई उसमें, तो दिक्कत है कि यूएस की इमेज और इंडिया की भी इमेज पे एक जो है दबा लग जाएगा। तो बात यह है कहीं ना कहीं इंडिया और यूएस को मिलके चाइना को डराना पड़ेगा, और चाइना खुद यूएस को डराने की कोशिश कर रहा है और इंडिया को भी डराने की कोशिश कर रहा है। अभी मैं बताऊंगा चाइना का जो न्यूज़पेपर है, जो चाइना की गवर्नमेंट का माउथ पीस जिसको कहते हैं, जो गवर्नमेंट को सपोर्ट करके कहता है, उसने क्या क्या बातें कही। लेकिन सबसे पहले तो ये समझ लो कि इंडिया और यूएस एग्रेसिवली Taiwan के साथ अब सिंपैथी जता रहे हैं। हालांकि ऑफिशियल लेवल पे इतना बड़ा देखने को नहीं मिलेगा आपको कि Taiwan के साथ फुली सपोर्ट हो रहा है, नहीं। हमारा डिप्लोमेट है Taiwan में, और आप सबको पता है वन चाइना प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग चाइना कहता है कि जो भी मेरे साथ रिलेशन रखेगा वो मेरे साथ ही रखेगा, चाइना को हमारा पार्ट मानेगा, चाइना अलग कंट्री नहीं होगी। हाल ही में चाइना की एम्बेसी ने इंडियन जर्नलिस्ट को बोला Taiwan का नेशनल डे आ रहा है, तो Taiwan को जब भी आप संबोधित करो तो अलग कंट्री के रूप में मत दिखाओ। तो हमारे लोग नाराज होके भारतीयों ने ट्विटर पे Taiwan नेशनल डे ट्रेंड करा दिया।
यही नहीं, ऑफिशियल कैपेसिटी में मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के स्पोक्स पर्सन ने बोला ऐसा है भैया, यहाँ पे फ्री मीडिया है तो यहाँ पे आपकी दुकान नहीं चलेगी कि आप जो मर्जी बोलो इनको बोलोगे, रिपोर्ट्स अपनी मर्जी से जिस इशू पे चाहेंगे उस पर ये रिपोर्ट करेंगे, ठीक है। तो एक बात तो समझ आ गई है कि लद्दाख पे जब से सीनो इंडियन कन्फ्रंटेशन हुई है बॉर्डर पे, तब से इंडिया प्रोएक्टिवली Taiwan को सपोर्ट कर रहा है। हालांकि तिब्बत के ऊपर कभी मैं और वीडियो बनाऊंगा, लेकिन Taiwan का समझो अभी, तिब्बत का इतना अभी रोल आएगा नहीं। Taiwan बेसिकली क्या है, खुद भी कितना कर रहा है कोशिश इससे बचने के लिए, वो भी तो ज़रूरी हो जाता है। और क्या है, Taiwan को बहुत सारी कंट्रीज सपोर्ट भी कर रही है। जैसे आप मानोगे अभी आपने मिल्क टी अलायंस का नाम सुना होगा, जो कि साउथ एशियन कंट्रीज़ ने मिलकर बनाया, जैसे थाईलैंड, Taiwan, हांगकॉन्ग, इन सब ने मिलकर मिल्क टी अलायंस बनाया। अच्छा, इसका नाम मिल्क टी अलायंस क्यों है? मिल्क टी अलायंस मतलब जो टी होती है वो बेसिकली चाइना में कंज्यूम नहीं किया जाता मिल्क वगैरह, लेकिन इन साउथ एशियन कंट्रीज़ में किया जाता है। तो प्रोटेस्ट दिखाते हुए इस अलायंस का नाम ऐसा दिया गया। अभी हुआवेई को बैन कर दिया, स्वीडन ने किया, आज इटली की बात हो रही थी, फिर बेल्जियम ने किया था, यूके ने तो कर ही दिया। तो कुल मिला के बात क्या हो रही है कि चाइना का जो 5G, ये जो कंपनी है हुआवेई, जो 5G infrastructure बनाती है, इसको भी बैन करना है। अब इसके लिए क्या कर रही है, यूके ने D10 group भी बनाया है। D10 group, democracy of 10, इसमें प्रपोज किया है इस ग्रुप को, इसमें इंडिया भी इंक्लूड होगा। ऐसा यूके ने प्रपोज किया कि 10 डेमोक्रेसीज का ग्रुप होगा जो कि अल्टरनेट ढूंढेगा हुआवेई का, 5G अपना ही एक सप्लाई सिस्टम बनाएगा इसमें। और आपने ये भी सुना होगा ब्लू आई ग्रुप, जो India सॉरी यूएस, जापान और ऑस्ट्रेलिया का है, जहाँ तक मुझे याद है, ब्लू आई ग्रुप एक सीक्रेट अलायंस है। तो ये चीज़ें निकल के आ रही हैं, कई बार आपने न्यूज़ में पढ़ी होंगी कि चाइना के खिलाफ ये सब शुरू हो गई है। अच्छा, देखना पड़ेगा कि ऑस्ट्रेलिया भी इसमें किस हद तक शामिल होता है, क्योंकि देखो ऐसा है ऑस्ट्रेलिया के और चाइना के इकोनॉमिक रिलेशन बहुत अच्छे हैं। अभी मैं आपको समझाऊंगा इससे इंपैक्ट क्या पड़ता है इंडिया पे, इंडिया को किस हद तक क्वाड में शामिल होना चाहिए और मालाबार में ऑस्ट्रेलिया को अलाउ करके इंडिया पे क्या इंपैक्ट पड़ेगा। तो ये भी समझना पड़ेगा कि Taiwan खुद के लिए कितना कर रहा है, डिफेंड करने की कोशिश कितना कर रहा है। तो ये चाइना के एक्शन है सब, Taiwan में, हमारे लद्दाख में, इंडो पैसिफिक में, सब चाइना के एग्रेशन की वजह से बाकी कंट्रीज़ हुआवेई को बैन कर रही है। और कोविड-19 तो एक बहुत बड़ा फैक्टर है ही, लेकिन जिस तरीके से एग्रेशन दिखा रहा है कोविड-19 फैलाने के बाद भी Taiwan को सपोर्ट कर रहे हैं। स्वीडन ने अभी बैन कर दिया था ना हुआवेई। चाइना कहता है कि you have to correct your wrong decision, आपका बहुत गलत डिसीजन है, आपके जो स्वीडिश बिजनेस है उनको धक्का लगेगा इससे, तो आपको बंद कर दीजिए। स्वीडन को धमकी दे रहा कि आप, और वास्तव में ऐसा है, मैं बताऊं हुआ क्या है, मैं आपको बताऊंगा अभी। इटली ने भी यही किया और इटली को भी चाइना ने धमकी दी। ये धमकी लाइटली नहीं लेनी चाहिए, क्योंकि मैं बताऊंगा अभी चाइना के साथ कितनी डिपेंडेंट है इकोनॉमीज। अभी कनाडा को भी धमकी दिया। कनाडा ने बेसिकली क्या है, हांगकांग के कुछ एक्टिविस्ट है उसको यहाँ पे असाइलम दे रखा है, तो चाइना ने कनाडा को धमकी दिया है कि कनाडा के जो कनाडियंस है जो यहाँ पे हांगकांग रहते हैं, 3 लाख कनाडियंस हैं, उनको हम नुकसान पहुंचा सकते हैं। एक धमकी दी कि यहाँ पे बहुत बड़ा थ्रेट उनको हो सकता है। हालांकि अभी भी ये जो बिहेवियर है चाइना का, ये Taiwan पे जो प्रेशर बढ़ता जा रहा है, ये एक सबसे बड़ी वजह ही बनेगा कि Taiwan का सपोर्ट, Taiwan को के लिए सिंपैथी बढ़ती जाएगी। तो चाइना जितना एग्रेशन दिखाएगा उतना लोग Taiwan को सपोर्ट करने लग जाएंगे। इटली ने अभी बैन कर दिया हुआवेई को। अब एक बात समझो, इटली ने हुआवेई को बैन कर दिया, स्वीडन ने बैन किया, तो चाइना पे बहुत ज़्यादा टिके हुए थे। अभी हाल ही में India और ईयू के जो रिलेशंस है वो बहुत हद तक बढ़े हैं कोविड-19 से पहले। तो अब इटली को पता है कि इकोनॉमिक डीकपलिंग करनी पड़ेगी चाइना के साथ। इकोनॉमिक डीकपलिंग मतलब इकोनॉमी को अलग करना पड़ेगा, सप्लाई चेन डाइवर्ट करनी पड़ेगी, और बहुत मुश्किल है ये, मजबूरी में उसको करना पड़ रहा है। क्या करे, चाइना की हरकत ऐसी है और इसी हरकत का, इसी मजबूरी का फ़ायदा चाइना उठा रहा था। लेकिन अब Italy, Sweden, Belgium, UK, US सब जो है किसी न किसी तरीके से चाइना को हुआवेई के जरिए, Taiwan के जरिए जो है अटैक करने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, एक बात यहाँ पे समझने की ज़रूरत है, 2+2 मीटिंग होने जा रही है 27 अक्टूबर को। अब बात यह है कि कितना ट्रस्ट कर सकते हैं हम यूएस पे। मालाबार में हमने India, जापान, यूएस तो थे ही, ऑस्ट्रेलिया को भी अलाउ कर दिया, क्वाड में भी India, जापान, ऑस्ट्रेलिया और यूएस है। तो एक तरीके से क्वाड का मिलिट्राइजेशन हो गया ऐसा लग रहा है, ऑफिशियली डिक्लेयर नहीं किया गया। लगने में तो बहुत अच्छा लगता है, ठीक है चाइना को हम कंटेन कर लेंगे, क्या वास्तव में लेकिन यूएस पर ट्रस्ट किया जा सकता है? इलेक्शन चल रहे हैं, मैं आपको पिछले इलेक्शन की याद दिलाता हूँ। ओबामा थे, ओबामा ने बहुत पुश किया था India को, क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट साइन कर लो, बहुत ज़्यादा पुश किया था। चुनाव हो गए, ट्रंप आ गए, India ने साइन कर भी लिया था उनके प्रेशर में। ट्रंप ने कहा अब हम बाहर हो रहे हैं इससे, और India ये उम्मीद भी ना करे कि हम India को 100 बिलियन डॉलर जो वादा किया था पेरिस एग्रीमेंट के अंदर वो दे देंगे। तो India समझ गया कि तो इलेक्शन के डोमेस्टिक इन्फ्लुएंस के जरिए ये सब ये करते हैं। तो अभी डोमेस्टिक इन्फ्लुएंस है, इलेक्शन है, तो ट्रम्प जो है वो चाइना को, अभी आपने सुना होगा US secretary of state Mike Pompeo ने क्वाड की मीटिंग में ही बोला था कि हम चाइना की एग्रेशन को रोकेंगे। तो हो सकता है वो इलेक्शन के चक्कर में स्टेटमेंट दे दी उन्हें, और इलेक्शन के बाद अगर डोनाल्ड ट्रंप हार गए और बाइडन आ गए, उसके बाद आप कितनी मिलिट्री एक्सरसाइज कर लोगे? चाइना को ये मैसेज तो चले गया ना कि हम मिलिट्राइजेशन कर रहे हैं, तो रशिया के साथ भी हमारे रिलेशंस पे इंपैक्ट पड़ सकता है और चाइना और एग्रेसिव हो जाएगा। डर यहाँ नहीं है कि चाइना एग्रेसिव हो जाएगा, डर यह है कि हो सकता है यूएस पीछे हट जाए, क्योंकि बाइडन चाइना के लिए इतना एग्रेसिव नहीं दिखाएंगे। लेकिन फिर भी एक बात समझो, तो जयशंकर जी ने, अभी जयशंकर जी का क्रिटिसिज्म हो रहा था कि क्वाड में चाइना का नाम नहीं ले रहे हैं, अभी भी डिफेंसिव रोल अपना रहे हैं। देखो समझदारी होती हो, हम चाइना का नाम इसलिए नहीं ले सकते क्योंकि हो सकता है यूएस पीछे हट गया तो क्वाड के साथ हमने मिलिटराइजेशन कर लिया अच्छे से, तो चाइना ही नहीं, इस पूरे गेम में रशिया का भी रोल आता है, क्योंकि रशिया के साथ हमने रशिया इंडिया चाइना ग्रुपिंग बना रखा है। उसका मकसद पता है क्या था रशिया इंडिया चाइना ग्रुपिंग का? कि चाइना यूएसए के वेस्टर्नाइज यूएस का जो इन्फ्लुएंस है उसको रोकना है। तो एक तरफ हम क्वाड में हैं और एक तरफ हम आरआईसी में, तो बैलेंस करना करके चलना पड़ता है। ऐसा नहीं है कल हम चाइना के साथ जाके हाथ मिला रहे हैं और क्वाड में आके चाइना को गाली दे रहे हैं। तो जयशंकर जी का क्रिटिसिज्म जो कर रहे थे कि डिफेंसिव यहाँ पे आप कर रहे हो, चाइना का नाम नहीं ले रहे हो, तो ये चीज़ें सही होती है। हमेशा इमोशंस को कंट्रोल में रखना चाहिए। तो अब क्या कर सकते हैं आप, जैसे मान लो अभी ये 2+2 मीटिंग में यूएस के आ रहे हैं, हाई लेवल विजिट हो रही है, तो इसमें हम क्या करें? मान लो वो तो गारंटी है, यूएस वाले तो ऐसी स्टेटमेंट देंगे चाइना को एग्रेशन करने के लिए और इंडिया उनको सपोर्ट करना ही पड़ेगा, काउंटर तो कर नहीं सकता। तो इसका फ़ायदा इंडिया ऐसे उठा सकता है कि अभी इलेक्शन चल रहे हैं और यूएस जितना हो सकता है इंडिया का साथ लेना चाहता है चाइना को कंटेन करने में, जितने भी स्टेटमेंट दे सकता है, इंडिया इस चीज़ का फ़ायदा उठा सकता है। कैसे? ट्रेड इशू सोल्व कर देगा, वीज़ा रेस्ट्रिक्शन हल्के करवा लो, जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस, जो यूएस की एक ये लिस्ट होती है जनरलाइज सिस्टम ऑफ प्रेफरेंसेस, उसमें वो कंट्री को रिप्रेजेंट करते हैं कि ये डेवलपिंग है, ये डेवलप्ड है। तो इंडिया को इन्होंने पहले डेवलपिंग कर रहा था, अब डेवलप्ड पे डाल दिया। तो हमारी जो सब्सिडी थी, जो हमारी इंपोर्ट पे थोड़ी छूट मिलती थी हमको, वो यूएस की तरफ से रुक गई है। ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ, कुछ बिलियंस ऑफ डॉलर्स में हुआ है, लेकिन इंडिया अब वापस अपना नाम डेवलपिंग में करवा सकता है, क्योंकि डेवलप्ड है तो फिर यूएस छूट नहीं देता, वीज़ा रेस्ट्रिक्शन करवा सकता है। अच्छा, हमने S-400 लिया रशिया से, तो काटसा के रेस्ट्रिक्शन यूएसए ने हम पे लगा रखे थे, वो भी हम हल्के करवा सकते हैं। ट्रेड इशू सॉल्व करा दो। ट्रेड डील होने में कितनी मुश्किल है ट्रंप के साथ हमने करनी पड़ी, बहुत बहुत मेहनत करनी पड़ी, एफर्ट्स करने पड़े, फिर भी ट्रेड एक मेजर ट्रेड डील नहीं हो पाई। तो हम क्या कर सकते हैं, ट्रेड डील को भी करवा सकते हैं और साथ ही साथ लद्दाख के लिए भी थोड़ा सा पार्टिसिपेशन ले सकते हैं, क्योंकि ऐसा है कि देखो क्वाड तो इंडो पैसिफिक में तो हमको गारंटी देता है सिक्योरिटी की, लेकिन हमारे यहाँ पे दो फ्रंट है ना, लद्दाख में कौन गारंटी करेगा? तो क्वाड का भरोसा केवल इंडो पैसिफिक तक है, तो हम इस चीज़ का फ़ायदा उठा के लद्दाख में भी सपोर्ट ले सकते हैं। और भी चीज़ें हैं कई, ये तो समझदारी पर डिपेंड करता है हमारे मिनिस्टर्स क्या आउटपुट निकालते हैं। It is all about negotiations, क्या नेगोशिएशन यहाँ पे किया जाता है। अभी मैं ग्लोबल टाइम्स की एक न्यूज़ पढ़ रहा था जिसमें चाइना के जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं जो भी वो है, तो उन्होंने इंडिया को लिख के मैसेज दिया एक तरीके से कि इंडिया आग के साथ खेल रहा है, इंडिया आग के साथ खेल रहा है अगर वो Taiwan के साथ डील करता है तो। दूसरी बात, उन्होंने ये तक कहा कि इंडिया के कुछ डिप्लोमेट्स, फॉर्मर डिप्लोमेट्स, कुछ एक्सपर्ट ये कह रहे हैं कि Taiwan के साथ रिलेशन बढ़ाओ, लेकिन चाइना उनको ऑफिशियल स्टेटमेंट नहीं मानता, इसलिए चाइना छोड़ रहा है इंडिया को, ऐसा ग्लोबल टाइम्स कह रहा था। और मैं चाइना जो है इन सब चीज़ों को नज़र से देख रहा है अच्छे से और देखेगा कि ये चीज़ें आगे नहीं बढ़े, ऑफिशियल ऑफिशियल कैपेसिटी में नहीं बढ़ जाए, जैसे अभी स्टेटमेंट आया था ना मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के स्पोक्स पर्सन का कि हमारी मीडिया जो है फ्री है बिल्कुल, आप नहीं कहोगे उसको कुछ। तो अगर ऑफिशियल कैपेसिटी में ऐसी चीज़ें बढ़ती गई, Taiwan के साथ हमने अभी तो डिप्लोमेट भेजा है Taiwan में, अभी तो हमने बहुत पहले भेजा था, तब चाइना नाराज़ हो गया था। अगर हमने ऑफिशियल रिलेशन एस्टेब्लिश कर दिए Taiwan के साथ, तो चाइना हमको धमकी दे रहा है कि हम जो है तुम्हारे ऊपर मतलब कह रहे हो ना कि हर तरीके से जो है ये हमला करना जो है शुरू कर देगा। लेकिन ये सब जो है चाइना की वही बातें कि केवल हवा में बातें निकाल दी, कुछ होगा नहीं, क्योंकि कोई रास्ता नहीं है हमारे पास। चाइना एक तरीके से एग्रेसिव बिहेवियर करता है और हमको कहता है Taiwan के साथ मत लड़ो, ऐसा नहीं होगा। तो अब थोड़ा सा एग्रेसिव भी हमें होना पड़ेगा और Taiwan के साथ स्ट्रेटेजी बिल्कुल India की सही चल रही है। अब देखते हैं आने वाली मीटिंग में 2+2 मीटिंग में क्या निकलता है। तब तक के लिए गुड बाय।